Hello student, good morning, good morning all of you. कैसे हैं? उम्मीद है कि अच्छे होंगे और एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो स्टूडेंट, आज हिंदी का सेकंड क्लास लेकर के आए हैं। प्रथम क्लास आप बताइए कि कैसा लगा आपको वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सभी लोग उसका लाभ ले सकें। तो आइए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और टॉपिक जो है, इस टॉपिक को हम पढ़ाना स्टार्ट करते हैं। इसमें दिया हुआ है वर्णमाला एक दृष्टि में। वर्णमाला एक दृष्टि में हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं। अब इसको हम पढ़ेंगे विस्तार पूर्वक, प्रत्येक का हम वेरीफाई करके बताएंगे, जितने क्वेश्चन है उसका एक्सपेंड करके विस्तार पूर्वक बताएंगे। तो आइए सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि जो हमारा ये पोर्शन आया हुआ है, जो सिलेबस है, वो सिलेबस हम आपके लिए जो कंफर्टेबल बना रहे हैं वो CUET के लिए और CUCT के लिए और CTET के लिए, UPTET के लिए, BEd के लिए, BEd जो एंट्रेंस एग्जाम है उसके लिए है, और SSC के लिए है, लेखपाल के लिए है और UPP के लिए है। ये जो सिलेबस मैं हिंदी का पढ़ा रहा हूँ, इन सभी एग्जाम के लिए कंपलसरी है और बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप हम बताएंगे। तो चलिए अब हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। पहला टॉपिक यानी वर्णमाला का जो पॉइंट होता है, स्वर क्या होता है, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो दिया है जिन वर्णों का उच्चारण बिना किसी अवरोध के तथा बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से होता है उसे हम स्वर कहते हैं। यानी स्वर का डेफिनेशन हम कल बताए थे कि जो वर्ण स्वतंत्र रूप से बोला जाए और बोलने में कम समय लगे उसे हम स्वर कहते हैं। शॉर्ट में बताए थे जो वर्ण बोलते समय कम समय लगे और वह स्वतंत्र रूप से हो उसे ही हम स्वर बोलते हैं। तो इसमें देखिए आपका दिया हुआ है जिन वर्णों का उच्चारण बिना किसी अवरोध के तथा बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से होता है उसे हम स्वर कहते हैं। यानी यह बिना किसी दूसरे स्वर की सहायता से होता है, बिना किसी हेल्प के होता है, तो इसे हम स्वर कहते हैं। और जो व्यंजन होता है वह स्वर की सहायता से बोला जाता है, यानी उसे अकेले नहीं बोला जा सकता, वो अधूरा होता है। अब हम दूसरा पढ़ेंगे ह्रस्व स्वर क्या होता है, दीर्घ स्वर क्या होता है, इसके बारे में। तो यहाँ दिया है जिन स्वरों के उच्चारण में कम समय लगता है उसे हम ह्रस्व स्वर कहते हैं। यानी हम कल भी बताए थे आपको, जो ह्रस्व स्वर होता है उसे बोलने में कम समय लगता है और दीर्घ स्वर होता है उसे बोलने में ह्रस्व स्वर से दोगुना समय लगता है, और जो प्लुत स्वर होता है उसे बोलने में ह्रस्व स्वर से तीन गुना समय लगता है। तो ये है इसकी डिफिनेशन, यानी जिन स्वरों के उच्चारण में कम समय लगता है उसे ह्रस्व स्वर कहते हैं। यह है ह्रस्व स्वर की परिभाषा, कल इसके बारे में भी बताए थे हम। अगला दिया है आपका तीसरा नंबर में जिन स्वर, यानी जिसको बोलते हैं दीर्घ स्वर। दीर्घ मतलब ही होता है बड़ा, तो जब इसको हम पढ़ते हैं तो जो भी वर्ड हम बोलते हैं वह लेंदी जाता है, समय खींचता है, सांस लेने में समय खींचता है, उसे हम दीर्घ स्वर कहते हैं। जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से दोगुना समय लगता है उसे हम दीर्घ स्वर कहते हैं। यानी जो ह्रस्व स्वर होता है, ह्रस्व स्वर से दोगुना समय लगता है, उसे ही हम दीर्घ स्वर कहते हैं। यानी लॉन्ग समय लेता है बोलने के लिए। एक होता है प्लूत स्वर, इसका तीसरा होता है प्लूत स्वर। जो प्लूत स्वर होता है उसे बोलने के लिए ह्रस्व स्वर से 3 गुना समय लगता है। जो प्लूत स्वर होता है उसे बोलने के लिए ह्रस्व स्वर से 3 गुना समय लगता है, उसे हम प्लूत स्वर कहते हैं। जो ओम होता है, ओम, जब ओम को हम बोलते हैं तो आपका समय 3 गुना लगता है, यानी ह्रस्व स्वर से बोलने में 3 गुना समय लगता है, उसे हम प्लूत स्वर कहते हैं। यानी इसे हम प्लूत स्वर कहते हैं। ह्रस्व स्वर से 3 गुना समय लगता है और ह्रस्व स्वर से 2 गुना समय लगता है, उसे दीर्घ स्वर कहते हैं। तो अब अगला टॉपिक दिया, अगला पॉइंट है कौन कौन ह्रस्व स्वर होता है, कौन मूल स्वर होता है, इसके बारे में पढ़ेंगे, डीपली पढ़ेंगे। तो ह्रस्व स्वर क्या होता है, यहाँ देखिए दिया है अ, छोटी ई, छोटा उ और री, ये चार होते हैं ह्रस्व स्वर। अ, छोटी ई और छोटा उ ये आपके होते हैं, और री ये होते हैं ह्रस्व स्वर। ह्रस्व स्वर बोलने में कम समय लगता है, ये आपको डिफिनेशन में स्पष्ट कर दिए हैं। आगे दिया है मूल स्वर। मूल स्वर क्या होता है इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। मूल स्वर जो होता है, जो ह्रस्व स्वर होता है उसी को मूल स्वर भी बोलते हैं। तो यह ध्यान रखेंगे, किसी किसी परीक्षा में जो ह्रस्व स्वर है उसे मूल स्वर के भी नाम से पूछ लेता है और मूल स्वर को ह्रस्व स्वर के भी नाम से पूछ लेता है। तो कंफ्यूज होने की दिक्कत नहीं है, आप कंफ्यूज ना होइएगा, इसे याद कर लीजिएगा और नोट डाउन करते जाइए। एक नोट बनाइए और उसमें नोट डाउन करते चले जाइए अपने स्तर से। तो ये जो मूल स्वर होता है वह ह्रस्व स्वर होता है, सेम होते हैं, अ, ई, उ और री होते हैं। यानी ये आपके जो ह्रस्व स्वर होते हैं वही मूल स्वर भी होते हैं। आइए अगला पॉइंट अब हम देखते हैं दीर्घ स्वर। दीर्घ स्वर, दीर्घ स्वर मतलब बड़ा, दीर्घ मतलब बड़ा, लेंदी। तो उसी प्रकार यहाँ जो दीर्घ स्वर की परिभाषा था कि स्वर से जो आपका ह्रस्व स्वर है उससे दोगुना समय लगेगा बोलने के लिए। जो दीर्घ स्वर यहाँ दिया हुआ है वो आ है, बड़ी ई है, बड़ा उ है, ए है, ऐ है, ओ और औ है। ये है आपका दीर्घ स्वर, यानी आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, ऐ, ओ, औ। यानी जो ह्रस्व स्वर है, ह्रस्व स्वर को बोलने में कम समय लगता है और दीर्घ स्वर में जो दिया हुआ है इसको बोलने में ह्रस्व स्वर से ज्यादा समय लगता है। तो आइए अब अगला हम पढ़ते हैं दीर्घ संधि स्वर। यानी दीर्घ संधि स्वर क्या होता है, ये संधि है जोड़ने का। तो दीर्घ संधि स्वर क्या है, आ होता है, बड़ी ई होता है और छोटा उ होता है। जो दीर्घ संधि स्वर होता है वो आ होता है और बड़ी ई होता है और छोटा उ होता है। इसका जिक्र हमने इस वीडियो में किए हैं, क्योंकि ऐसा जो हम बता रहे हैं पूरा डिफाइन करके स्वर के बारे में ऐसा कहीं आपको वीडियो मिलेगा नहीं, इसलिए बहुत ध्यान से इसको पढ़िएगा, हर एग्जाम आसानी से हिंदी का क्रैक करेंगे। 25 में से 25 क्वेश्चन आप करके आएंगे किसी भी एग्जाम में, ये अगर आप अच्छे तरीके से वीडियो पढ़ते हैं, देखते हैं और नोट डाउन करते हैं तो। आइए अगला दिया है संयुक्त स्वर। अब देखिए संयुक्त स्वर के बारे में कंफ्यूजन थोड़ा बढ़ जाएगा, क्योंकि संयुक्त व्यंजन भी होता है और संयुक्त स्वर भी होता है। तो जो संयुक्त व्यंजन होता है वह छ, त्र, ज्ञ, स्र होता है। जो संयुक्त व्यंजन होता है वो छ, त्र, ज्ञ और स्र होता है। लेकिन यहाँ जो होता है आपका संयुक्त स्वर होता है, वो संयुक्त व्यंजन होता था और ये आपका संयुक्त स्वर है। तो संयुक्त स्वर में हम देखेंगे दिया हुआ ए, ऐ, ओ, औ, ये आपका होता है संयुक्त स्वर। कौन कौन? ए, ऐ, ओ, औ, ये चार होते हैं संयुक्त स्वर। ए, ऐ, ओ, औ, ये आपके चार होते हैं संयुक्त स्वर। तो कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि हमने संयुक्त स्वर और संयुक्त व्यंजन के बारे में बता दिया। तो संयुक्त व्यंजन क्या होता है एक बार और हम क्लियर कर देते हैं। संयुक्त व्यंजन जो होता है आपका वो होता है छ, त्र, ज्ञ और स्र, ये होते हैं संयुक्त व्यंजन। और संयुक्त स्वर क्या होता है? संयुक्त स्वर, संयुक्त स्वर आपका होता है ए, ऐ, ओ, औ, ए, ऐ, ओ, औ, ये होते हैं संयुक्त स्वर। तो संयुक्त व्यंजन और संयुक्त स्वर में आप बहुत ही आसान तरीके से इसे डिफरेंस पता कर लेंगे, तो इसलिए इसे नोट डाउन आप कर लेंगे ताकि आपको आगे तैयारी करने में, रिवाइज करने में किसी प्रकार की समस्या ना आए। तो फिर आगे और देखते हैं हम आगत स्वर। आगत स्वर क्या होता है इसके बारे में हम पढ़ते हैं। आगत स्वर जो होता है, आगत स्वर में आ लिख करके या कोई भी वर्ड लिख करके उसके ऊपर केवल चंद्र लगता है, वही आगत स्वर होता है। आगत स्वर की अगर पहचान करना हमें तो किसी भी सेंटेंस में या किसी भी वाक्य में वर्ड के ऊपर अगर केवल चंद्र लगा हुआ है, बिंदी नहीं लगा हुआ, केवल चंद्र लगा हुआ है, तो वह आपका होता है आगत स्वर। क्या होता है? आगत स्वर। तो आगत स्वर के बारे में भी आप समझ गए। अब दिया है अग्र स्वर। अग्र स्वर क्या होता है? जो अग्र से बोला जाता है, जैसे मुंह के अगले हिस्से से जो बोला जाता है उसे अग्र स्वर कहते हैं। मुंह के अगले हिस्से से जो बोला जाता है उसे अग्र स्वर कहते हैं। जैसे ई, बड़ी ई, ए, ऐ, ये अग्र स्वर होते हैं। ये अग्र स्वर होते हैं, यानी मुंह के जो अगले हिस्से से बोला जाता है उसे हम अग्र स्वर कहते हैं। यानी ई, बड़ी ई, ए, ऐ, ये चार होते हैं अग्र स्वर। अब हम पढ़ेंगे मध्य स्वर। मध्य स्वर का होता है जो बोलने में हमारे मुंह के बीच से आवाज आती है उसे हम मध्य स्वर कहते हैं। जैसे आ या अ, जब अ बोल रहे हैं तो हमारे मुंह से जो आवाज निकल रही है वो बीच से निकल रही है अ, तो अ होता है आपका मध्य स्वर। जो अ आपका होता है मध्य स्वर होता है। तो उम्मीद है कि आपको ये पूरा समझ में आ गया होगा। इसे आप आसानी से नोट डाउन कर लीजिए और स्क्रीनशॉट लेना है तो आप स्क्रीनशॉट इसे ले सकते हैं। तो स्टूडेंट अगले स्लाइड में हम पढ़ेंगे कुछ और मेन पॉइंट जो बचे हुए हैं, वो अगले जो स्लाइड बनी है इस स्लाइड में हम लोग पढ़ेंगे। इसमें दिया हुआ है 12 नंबर में यह लिख रहा है पश्च स्वर, यानी पश्च स्वर क्या क्या होता है, यानी जो हमारे मुंह है, मुंह के पीछे साइड से जब बोलते हैं, जैसे आ, यानी जो गला है और मुंह का अंतिम छोर है, यहां से हम बोलते क्या है आ, उ, बड़ा उ, ओ, औ और आ। ये है आपका आगत, जो आपका चंद्र लगा हुआ है। तो ये होते हैं पश्च स्वर। कभी भी एग्जाम में आए तो ये आपके होते हैं पश्च स्वर, इसे आप आसानी से याद कर लेंगे, ये पश्च स्वर होते हैं। अगला है संवृत स्वर। संवृत स्वर क्या होता है? छोटी ई, बड़ी ई और छोटा उ और बड़ा उ, ये होते हैं संवृत स्वर। जो संवृत स्वर होते हैं वो छोटा उ, बड़ा उ, छोटी ई और बड़ी ई, ये होते हैं चार संवृत स्वर। आगे दिया हुआ है अर्ध संवृत। अर्ध संवृत मतलब आधा जो संवृत होते हैं वो होते हैं ए और ओ। ए और ओ जो होते हैं वो आधा संवृत होते हैं। आगे अब आपका दिया हुआ है 15 नंबर में विवृत। विवृत जो दिया है आ और ए, विवृत जो होते हैं यानी अर्ध नहीं होते हैं, ये जो विवृत होते हैं वो आ होता है और ए होता है। कुल व्यंजनों की संख्या होती है 41। कुल व्यंजनों की संख्या 41 होती है। और जो मूल व्यंजनों की संख्या होती है वो 33 होती है। जो मूल व्यंजन होते हैं वो 33 होते हैं, इसमें जोड़े जाते हैं, यानी 4 जो होते हैं वो जोड़े जाते हैं, सॉरी 4 कर रहे हैं, इसमें जोड़े जो जाते हैं 8 आपके हैं जो टोटल जोड़े जाते हैं। तो जो मूल व्यंजन होते हैं वो 33 ही होते हैं, जो कुल व्यंजन सब जोड़ करके जो व्यंजन होते हैं 41 होते हैं। स्पर्श व्यंजनों की जो संख्या होती है वो 25 होती है। कल के क्लास में हम बताए हैं आपको कि जो स्पर्श व्यंजन है वो 25 होते हैं। उच्छिप्त व्यंजन 2 होते हैं, ये भी एक बार हम आपको बताए थे, ये उच्छिप्त व्यंजन होते हैं जो 2 होते हैं। अंतस्थ व्यंजनों की संख्या 4 होती है, जो अंतस्थ व्यंजन होते हैं वो 4 होते हैं, ये भी हम कल बात बताए थे आपको। उष्म व्यंजनों की संख्या 4 होती है, जो उष्म व्यंजन होते हैं वो भी 4 होते हैं, जैसे यहाँ हम आपको दर्शा भी दिए हैं। आगे दिया है आगत व्यंजनों की संख्या 2 होती है, जो आगत व्यंजन होते हैं उनकी संख्या 2 होती है।
और आगे दिया है आपका संयुक्त व्यंजनों की संख्या। संयुक्त व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? 4 होती है, जो आपके होते हैं छ, त्र, ज्ञ और ये स्र होते हैं। ये आपके होते हैं संयुक्त व्यंजन, 4 होते हैं। अर्ध स्वर जो होते हैं य और व, ये अर्ध स्वर होते हैं। य और व ये अर्ध स्वर होते हैं। लुंठित व्यंजन जो होता है वो र होता है, र आपका लुंठित व्यंजन होता है। आगे दिया पार्श्विक व्यंजन। पार्श्विक व्यंजन केवल ल होता है, यानी पूरे वर्णमाला में केवल ल एक ऐसा है जो पार्श्विक व्यंजन होता है। उसमें संघर्षी, उसमें संघर्षी जो होता है यानी जब घर्षण करके मुंह से रगड़ खा करके जब बाहर आवाज निकलती है उसे हम उसमें संघर्षी बोलते हैं। यानी स, स, ख और ह, ये 4 होते हैं उसमें संघर्षी। आगे दिया उच्छिप्त व्यंजन। उच्छिप्त व्यंजन ड़ और ढंग होता है, ये होता है उच्छिप्त, दो होते हैं उच्छिप्त व्यंजन, दो होते हैं, पीछे भी बताएं अभी। अब हम पढ़ेंगे अघोष और सघोष के बारे में। जो अघोष होता है वो क्या होता है और सघोष क्या होता है। तो आप अघोष जानते हैं कि जो हम क वर्ग, त वर्ग, च वर्ग, प वर्ग जो हम लोग कॉलम बनाते हैं उसमें प्रत्येक वर्ग का, यानी वही क वर्ग, च वर्ग, प वर्ग, त वर्ग, ट वर्ग, इसी वर्ग का प्रत्येक वर्ग का प्रथम, प्रत्येक वर्ग का प्रथम द्वितीय, यानी प्रत्येक वर्ग का प्रथम और द्वितीय जो वर्ण आता है वही आपका होता है अघोष। तो आगे हम पढ़ेंगे जो आप समझ चुके होंगे, यानी जो अघोष होते हैं वो प्रत्येक वर्ग का प्रथम और द्वितीय वर्ण जो होता है वो अघोष होता है, तथा फ, स, ख, स ये तीन भी आपका होता है सघोष, अघोष। अब हम पढ़ेंगे अगला सघोष। सघोष क्या होता है, सघोष के बारे में हम पढ़ेंगे। तो जो सघोष व्यंजन होते हैं, जैसे ये प्रत्येक वर्ग का प्रथम और द्वितीय होता है अघोष, तो ये इसी तरह जो सघोष होता है प्रत्येक वर्ग का तृतीय, चतुर्थ और पंचम, यानी प्रत्येक वर्ग का तृतीय, चतुर्थ और पंचम वर्ण जो होता है वह सघोष होता है। प्रत्येक वर्ग के तृतीय, चतुर्थ, पंचम जो वर्ण होते हैं वो सघोष होते हैं, ड़ंग, ढंग, ज, य, र, ल, व, ह के साथ, यानी ये सभी मिलाकर के होते हैं आपके सघोष। अब हम अगला पढ़ेंगे 31 नंबर में दिया हुआ है अल्प प्राण व्यंजन। अल्प प्राण और महाप्राण के बारे में पढ़ेंगे। जैसे अघोष और सघोष होते हैं वैसे अल्प प्राण और महाप्राण भी होते हैं। तो अल्प प्राण क्या होता है इसके बारे में पढ़ेंगे। अल्प प्राण दिया हुआ है प्रत्येक वर्ग के प्रथम, तृतीय, पंचम, प्रत्येक वर्ग के प्रथम, तृतीय और पंचम वर्ग तथा अंतस्थ वर्ण य और ल, ये आपके होते हैं क्या, अल्प प्राण होते हैं। यानी प्रत्येक वर्ग, यानी जो क ख ग घ अंग तक लिखते हैं एक वर्ग होता है क वर्ग, उसी में से प्रत्येक वर्ग का प्रथम, तृतीय और पांचवा यानी पंचम जो वर्ण होते हैं और अंतस्थ वर्ण जितने होते हैं, अंतस्थ व्यंजन जितने होते हैं, सब मिला करके ये होते हैं आपके अल्प प्राण। महाप्राण क्या होता है वो ध्यान रखेंगे, यानी महाप्राण जो व्यंजन होता है वो द्वितीय व चतुर्थ, यानी प्रत्येक वर्ग का द्वितीय और चतुर्थ वर्ण जो होता है उसमें व्यंजन के साथ वो आपका महाप्राण होता है। तो उसमें व्यंजन आपका होता है स, ख, स और ह होता है। तो प्रत्येक वर्ण का यानी प्रत्येक वर्ग का द्वितीय व चतुर्थ वर्ण जो होता है उसमें व्यंजन के साथ स, ख, स, ह ये होते हैं आपके महाप्राण। तो स्टूडेंट हमें उम्मीद है कि आपको यह भी स्लाइड समझ में आ गया होगा। अब हम अगले स्लाइड में अगला क्वेश्चन हम लेकर के आएंगे और बहुत ही कॉमन तरीके से, बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाएंगे। फिर नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। तो स्टूडेंट इस स्लाइड में हम लोग पढ़ेंगे 33 नंबर में नासिक के व्यंजन। नासिक के व्यंजन क्या होता है, यानी बोलते समय जो हमारे हवा निकलेगी वो नाक से निकलेगी, उसे हम नासिक के व्यंजन कहते हैं। नासिक के व्यंजन वह होता है बोलते समय जो हवा निकलती है वो नाक से निकलती है, उसे नासिक के व्यंजन कहते हैं। जैसे रंग, य, ण, न, म, यानी वाइब्रेट, हमारी नाक जो होती है वो वाइब्रेट करती है। जब नासिक के व्यंजन को हम पढ़ते हैं तो हमारी जो नाक होती है वो वाइब्रेट करती है और हवा नाक से ही निकलता है, उसे हम नासिक के व्यंजन में बोलते हैं। ये आपका हो गया ड़, य, ड़, न और म। ये हम जब बोलते हैं तो नाक से हवा निकलती है, इसे नासिक व्यंजन कहते हैं। कंठ, कंठ मतलब ये गला, यानी जब भी हम बोलते हैं आवाज गले से आती है। कौन कौन था? अ, आ, आहा, क, ख, ड, अंग और ह। ये जो होते हैं कंठ वर्ण जो होते हैं वो अ, आ, अह, क, ख, अंग और ह, ये जो होते हैं वो गले से आवाज आती है, यानी गले से मतलब कंठ से आवाज आती है। ये आपके होते हैं कंठ वर्ण। तालव्य, तालव्य मतलब होता है तालु, यानी जो तालु का जो ऊपरी हिस्सा है जी, मुंह का जो ऊपरी हिस्सा उसे हम तालु कहते हैं। तो हमारी जिह्वा जो होती है वो टच करती है, यानी च, छ, ज, झ, ञ, स, य। हम इसमें हलंत इसलिए लगा हुआ है कि व्यंजन हमेशा अधूरा होता है, उसमें जब अस्वर मिल जाता है तो वह आपका पूर्ण होता है। यानी जो व्यंजन होता है वो सदैव हमेशा अधूरा होता है और जो स्वर होता है वो स्वतंत्र होता है। तो व्यंजन में, प्रत्येक व्यंजन में अस्वर मिला होता है तब वह पूरा होता है। तो अब हम लोग इसमें पढ़ेंगे तालव्य में, जो तालव्य होते हैं वो च, छ, ज, झ, ञ, स और य, ये जब भी हम बोलते हैं तो जीभ हमारी तालु को टच करती है, इसे हम तालव्य बोलते हैं।
आगे आगे मूर्धन्य। मूर्धन्य क्या होता है? जो हमारा तालु का जो अगला हिस्सा होता है उसे मूर्धन्य बोलते हैं। यानी तालु जो होता है हमारा, तालु के जो अगले हिस्से होते हैं उसे मूर्धन्य बोलते हैं। तो मूर्धन्य व्यंजन क्या होता है? ट, ठ, ड, ढ, ढ, ड़, श। इसको जब भी हम बोलते हैं तो हमारी जीभ जो है तालु को टच करती है अगले हिस्से, यानी दांत के बगल में थोड़ा सा ऊपर जो टच करती है वही होता है हमारा क्या, मूर्धन्य होता है। यानी जो तालु का ऊपरी हिस्सा और आगे का हिस्सा होता है उसे हम मूर्धन्य कहते हैं। तो इन व्यंजनों को जब पढ़ते हैं तो वो आगे टच करता है, जैसे ट, ठ, ड, ढ, ड़, र और स, ये जब बोलते हैं तो आगे टच करता है। ये होता है आपका मूर्धन्य होता है। दंत व्यंजन, दंत मतलब होता है दांत, दंत आपका तत्सम है और आपका तद्भव होगा दांत। तो दंत व्यंजन क्या होता है इसके बारे में पढ़ेंगे। यानी जब भी हम पढ़ेंगे तो इसमें जो बोलेंगे वर्ड वो हमारे दांत को टच करेगा। जो वर्ड बोलेंगे उस समय हमारी जीभ जो होती है वो दांत को टच करती है। कौन कौन सा है? त, थ, द, ध, न। यानी ये जो बोल रहे हैं त, थ, द, ध, न जब बोल रहे हैं तो हमारी जिह्वा यानी जो जीभ है वो हमारे दांतों को टच कर रही है, इसलिए इसका नाम पड़ा दंत व्यंजन। जो नाम पड़ा हुआ है स्पीक के आधार पर, यानी बोलने के आधार पर कौन सा प्रतिक्रिया हो रही है उसके आधार पर उसका नाम पड़ा। तो जो दंत व्यंजन होता है त, थ, द, ध, न, तो ये जो होते हैं हमारी जो जीभ है वो बार बार टच करती है दांत को, और जब दांत को टच करती है इसलिए उसका दंत व्यंजन पड़ा। तो ये होते हैं दंत व्यंजन। अगला दिया है आपका ओष्ठ। ओष्ठ मतलब होता है ओठ, ओष्ठ मतलब ओठ। तो ओष्ठ व्यंजन क्या होते हैं? तो जो ओष्ठ व्यंजन होते हैं वो बोलते हैं जब भी हम ओष्ठ व्यंजन तो हमारे ओठ उसमें क्रिया करते हैं। जो ओठ होते हैं वो क्रिया करते हैं और ओठ से आवाज निकलती है। क्या है? प, फ, फ, ब, भ, म। यानी जब भी बोलते हैं ऐसे प तो ओठ सट रहा फिर खुला, प, फ, ब, भ, म, ये जो भी होते हैं ये आपके ओष्ठ व्यंजन, क्योंकि इसमें जो क्रिया होती है ओठ की, क्योंकि दोनों ओठ आपस में सटते हैं फिर खुलते हैं, तो ये प्रक्रिया जो होती है ये दंतोष्ठ, सॉरी ये ओष्ठ के हो गए। अब हम दंत ओष्ठ बोलेंगे। इसमें दांत और ओष्ठ दोनों टच करेगा, इसमें दांत और ओष्ठ दोनों, जैसे वो तो जो जीभ है वो दांत को भी टच कर रही है और ओठ को भी टच कर रही है, दांत को टच कर रही है और ओठ प्रतिक्रिया कर रहे हैं। तो वो जब बोल रहे हैं जीभ आ रही है दांत पर टच कर रही है और जो ओठ हो रहे हैं वो क्या हो रहे हैं, खुल रहे हैं और बंद हो रहे हैं, तो वो का हो गया। ये होते हैं दंत ओष्ठ।
दांत और ओष्ठ दोनों मिलाकर। अब ये जो आपका दिया है व्यंजन गुच्छ, अब व्यंजन गुच्छ क्या होता है इसके बारे में हम लोग जानेंगे। जो व्यंजन गुच्छ होता है वो कोई भी एक शब्द वर्ण होगा वो अधूरा होगा। व्यंजन गुच्छ में कोई भी एक वर्ण होता है वो अधूरा होता है। जो व्यंजन गुच्छ होता है उसमें कोई भी एक वर्ण होता है जो अधूरा होता है, उसे हम व्यंजन गुच्छ बोलते हैं। अब देखिए इसमें व्यंजन गुच्छ में आधा प इसमें है, इस सप्ताह हो गया तो ये आपका अधूरा है, ये व्यंजन गुच्छ हो गया। स्वप्न में आधा स आधा प, तो ये आपका हो गया व्यंजन गुच्छ हो गया। स्त्री में आधा स और त्रि, तो आपका ये भी व्यंजन गुच्छ हो गया, स्त्री भी। तो ये होते हैं व्यंजन गुच्छ। व्यंजन गुच्छ का पहचान बहुत ही आसान है। तो जो व्यंजन गुच्छ होता है वह जैसे सप्ताह हो गया, स्वप्न हो गया, स्त्री हो गया, ये आपका व्यंजन गुच्छ हो गया। यानी इसमें कोई भी एक वर्ण अधूरा होता है वो आपका व्यंजन गुच्छ होता है। द्वित्व व्यंजन क्या होता है? द्वित्व व्यंजन वह होता है जिसमें जो वर्ण आधा रहेगा वही वर्ण पूरा भी रहेगा। जो द्वित्व व्यंजन होता है उसमें जो वर्ण आधा रहेगा वही वर्ण पूरा रहेगा, जो वर्ण आधा रहेगा वही वर्ण पूरा रहेगा। तो आप देख रहे हैं पक्का में क आधा है क पूरा है, बच्चा में च आधा है च पूरा है, 70 में त आधा है त पूरा है। तो जो द्वित्व व्यंजन होते हैं उसमें पहचान बहुत आसान होता है, जो आधा होते हैं वही पूरा भी होते हैं। ये होते हैं द्वित्व व्यंजन। अब हम आएंगे मात्रा विचार पर, यानी मात्रा, प्रत्येक वर्ण का एक मात्रा होता है। तो जो स्वर होते हैं उनका मात्रा होता है, तो उनके आधार पर हम यहाँ पढ़ेंगे। अ का कोई भी मात्रा नहीं होता है क्योंकि प्रत्येक व्यंजन में मिले होते हैं, प्रत्येक व्यंजन में मिले, यानी ये प्रत्येक व्यंजन में मिले होते हैं। कौन? अस्वर। आ की मात्रा होती है ये, जैसे आम लिख दिए तो ये आ की मात्रा हो गई। छोटी की मात्रा होती आगे से लगती है, जैसे दिन हो गया, दिन। बड़ी की मात्रा होती है जो पीछे से होती है, जिसको बोलते हैं दीन। ये गरीब के लिए दिन है, ये दिन हो, ये दिन के लिए, ये दिन गरीब के लिए है। ये आपका हो गया। छोटा उ की मात्रा ऐसे होती है, जिसको बोलते हैं कूल। ये है आपका बड़ा उ की मात्रा ऐसे होता है, इसको लिखते हैं ऐसे कूप, कुआं। री का मात्रा होता है ऐसे, जैसे लिखते हैं कृषि। ए की मात्रा होती है इस प्रकार, एक मात्रा होती है, इसको जैसे बोलेंगे केला। ए की मात्रा डबल होती है, जिसको बोलते हैं मैला या कैसा। उसके बाद ओ की मात्रा जो होती है वो आपका होता है इस प्रकार होता है, जो ओ की मात्रा होती है वो इस प्रकार होती है, जैसे हम लिख सकते हैं मोर, ये आपका ओ का मात्रा हो गया। औ का मात्रा जो होता है वो डबल होता है, जैसे लिख सकते हैं कौन। अंग की मात्रा होती है जो एक बिंदी होती है, जैसे हम लिख सकते हैं कंघी। अह की मात्रा होती है जो डबल होती है, ये संस्कृत में प्रयोग होता है, इसको हम लिख सकते हैं अतः। एक बार और हम इसको रिवाइज करते हैं। अ का कोई मात्रा नहीं होता, ये प्रत्येक व्यंजन में मिला होता है। आ का मात्रा होता है जैसे आम हो गया। छोटी का मात्रा होता है जैसे दिन हो गया। बड़ी का मात्रा होता है जैसे दीन हो गया। बड़ा छोटा का मात्रा होता है जैसे कूल हो गया। बड़ा का मात्रा होता है जैसे कूप हो गया। री का मात्रा जैसे ये कृषि हो गया। ए का मात्रा होता है ये जैसे केला हो गया। ए का मात्रा होता है जैसे ये मैला हो गया। ओ का मात्रा होता है जैसे मोर हो गया। औ का मात्रा होता है डबल जैसे कौन हो गया। अंग का मात्रा होता है जैसे ये कंघी हो गया। अह का मात्रा होता है जैसे ये संस्कृत प्रयोग होते हैं, ये बगल में लगाए जाते हैं, इनका उच्चारण स्थान अह होता है, ह के रूप में होता है। तो स्टूडेंट, हमें उम्मीद है कि ये पूरा वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर कोई भी इस टॉपिक में अगर समझ में न आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख करके और हमारे पास भेजें ताकि उसका हम सॉल्यूशन आपको भेज सकें। स्टूडेंट, अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और एक भी वीडियो मिस ना हो। स्टूडेंट, मैं दावा करता हूं कि अगर आप रेगुलर वीडियो पढ़ते हैं, नोट्स बनाते हैं, रिवाइज करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तो आप किसी भी एग्जाम में अगर हिंदी को सॉल्व करने जाते हैं तो 25 क्वेश्चन आता है तो 25 में से 25 आप आसानी से कर ले आएंगे, ये मेरी गारंटी है। अगर आप कंटिन्यू क्लास देखते हैं, पूरा वीडियो देखते हैं, नोट्स बनाते हैं, प्रैक्टिस करते हैं तब। और तो स्टूडेंट, अब हम नए वीडियो में अगली वीडियो लेकर के आएंगे। अगर आप कंप्यूटर से संबंधित, रीजनिंग से संबंधित, जीके से संबंधित अगर आप देखना चाहते हैं कोई भी वीडियो तो आप IT online education channel पर जा करके और आप वीडियो देख सकते हैं, उसे पढ़ सकते हैं। बहुत ही आसान भाषा में समझाया गया है। ऐसे ही हिंदी का हम क्लास लेकर चल रहे हैं, जो है हिंदी का 2 से 3 चैप्टर हम कंप्लीट कराएंगे, तुरंत फिर आपको रीजनिंग हम पढ़ाएंगे, क्योंकि रीजनिंग का भी सिलेबस खत्म करना और हिंदी का भी सिलेबस खत्म करना, और ये लेंदी है। तो प्रयास हमारा रहेगा कि आपको दोनों सिलेबस जल्द से जल्द हम खत्म करें, फिर प्रैक्टिस आपको शुरू कराएं। और प्रैक्टिस खुद भी करते रहिएगा क्योंकि लेंदी सिलेबस है और इसलिए हम स्टार्ट भी किए और जल्दी खत्म भी करने का प्रयास कर रहे हैं, और आप प्रैक्टिस कंटिन्यू करते रहिए। तो आज के लिए इतना ही, अगले दिन हम नए वीडियो के साथ मिलेंगे। Thanks for watching.
थोड़ा पंखा चालू कर दो।